Welcome back to my YouTube channel, this is Dipesh Bhandari. तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे nifty का एनालिसिस, Banknifty का एनालिसिस, आज मुझे कितना loss हुआ, उसके पीछे का रिस्क रिवॉर्ड और लॉजिक क्या था। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस आज ऑलमोस्ट market खुला है अठारह हज़ार एक सौ तिरासी के आसपास और क्लोजिंग आई है एटीन वन वन एट के आसपास। सबसे पहले मैं आपको थर्टी मिनट का चार्ट दिखाता हूँ। हम कब से एक रेजिस्टेंस की बात कर रहे थे, ऊपर साइड पे nifty को एक रेजिस्टेंस आ रही है और अगेन थर्टी मिनट के चार्ट में हमने कहा था अगर ब्रेकआउट आता है तो हम उस साइड trade लेंगे और ब्रेकडाउन आता है तो हम नीचे वाली साइड पर trade लेंगे। बट हुआ क्या, अगेन थर्टी मिनट पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया और ऊपर से नीचे आना शुरू कर दिया और नीचे जो बेस इसने बनाया था वहाँ पर एक ब्रेकडाउन नहीं आ पाया था। हमने कहा था पाँच मिनट या फिर पंद्रह मिनट की कैंडल जो होगी वो फॉल्स सिग्नल दे सकती है, तो उससे थोड़ा बच करके रहेंगे और तीस मिनट पर हम ज़्यादा रिलाई कर सकते हैं। बट तीस मिनट की ब्रेकआउट ब्रेकडाउन नहीं आया और अगेन market थोड़ा सा सस्टेन करके ऊपर साइड पर जाना इसने शुरू कर दिया था। अब मैं बताता हूँ आपको पाँच मिनट के आसपास, अगर पाँच मिनट का आपने ब्रेकआउट देख करके trade लिया होता, हमने कहा था आप फंस सकते हो और ऊपर साइड पे ब्रेकआउट फॉल्स था और नीचे आना इसने शुरू कर दिया। उसके बाद थोड़ा सा इसने ब्रेकडाउन टाइप दिया था बट अगेन ऊपर साइड पे इसने जाना शुरू कर दिया था। अब कल के लिए गाइस मेरा अभी भी यही मानना है कि हम पाँच मिनट या पंद्रह मिनट देख करके बीच में ज़्यादा trade नहीं कर सकते, हम तीस मिनट का चार्ट देख कर ही trade करें तो हमारे लिए बेहतर रहेगा। कल है भी मंथली एक्सपायरी है, वेडनेसडे है, क्योंकि छब्बीस जनवरी को हमारी एक्सपायरी नहीं होगी, उस दिन छुट्टी है stock market की और कल हमारी एक्सपायरी होगी, तो कल हमें एक साइड शायद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कल एक बड़ा दिन हो सकता है मोमेंटम के लिए, अदरवाइज इसी के बीच में market बंद हो जाएगी। बट मेरा ऐसा मानना है कि कल थोड़े से चांस हैं कि market आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे सकती है, क्योंकि मंथली प्रेशर भी रहेगा। एक साइड पे अगर कहीं कट आ गया तो जितने भी सेलर्स रहेंगे वो भाग करके अपनी पोजीशन को कवर करेंगे, जिसके साथ market में एक डायरेक्शनल मूव आ सकती है। ऊपर ही साइड पे हम रेजिस्टेंस यही हम रखेंगे जो ऑलमोस्ट हमें अठारह हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास आएगी। तीस मिनट की अगर कैंडल ब्रेकआउट देती है तभी हम ऊपर साइड पर trade लेंगे, अदरवाइज अगर कोई ब्रेकडाउन आता है वो आएगा ऑलमोस्ट अठारह हज़ार एक सौ के आसपास। एक सौ के नीचे अगर तीस मिनट कैंडल क्लोजिंग देती है तब हम नीचे वाली साइड पे प्ले करेंगे। अब बात करते हैं हम Banknifty की। तो Banknifty भी वैसे हुआ गाइस, ऊपर साइड पे रेजिस्टेंस हम बात कर रहे थे तीस मिनट की कैंडल, अगेन ऊपर साइड पे इसने रेजिस्टेंस लिया था और अगेन नीचे आना शुरू कर दिया था, बट इसका हमें कंफर्मेशन आ गई थी। यहाँ पर इसने ब्रेकडाउन दिया और बहुत बड़ा ब्रेकडाउन आ गया और वहाँ पर सस्टेन नहीं किया और थोड़ा सा ऊपर गया। यहाँ पर बहुत वॉल्टाइल market है, बट अभी भी अगर किसी ने trade लिया तो उसका ऐसा नहीं हिट होगा। ऐसा हमारा ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास था आठ आठ सौ उन्नीस के आसपास, ये हमारा स्टॉप loss रहेगा। जिसने भी कल trade लेना है आपको मैं बता देता हूँ, अगर इसी रेंज के बीच में कहीं खुलता है Banknifty या थोड़ा सा ऊपर खुलता है आठ सौ उन्नीस के आसपास चेक कर सकते हो। अगर इधर इससे नीचे रहता है तब हम जो पुट होल्ड करेंगे, जो पुट जिसने बाय किया है। अदरवाइज अगर इसके ऊपर ब्रेकडाउन, हम इसके ऊपर ब्रेकआउट मानेंगे, ये लेवल निकल करके आएगा Banknifty का फोर्टी टू नाइन एट्टी के आसपास। अगर इसके ऊपर तीस मिनट की कैंडल की क्लोजिंग देती है तब इसके ऊपर ब्रेकआउट मान करके फोर्टी थ्री वन थर्टी थ्री का पहला टारगेट और ऊपर टारगेट भी हम ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जो ऊपर टारगेट आएगा वो टू नाइन्टी वन का, यानी कि हम इस लेवल के आसपास का एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और लास्ट एंड फाइनल टारगेट रहेगा फाइव फिफ्टी फोर का, वो बहुत ऊपरी साइड पे हो जाएगा। अगर किसी ने ट्रेलिंग स्टॉप Loss यूज़ करना है तो वो ऊपर टारगेट भी एक्सपेक्ट कर सकता है। और ब्रेकडाउन इसका आ चुका है। वैसे कल देखते कर किस साइड खुलता है, अगर कुछ सेलिंग प्रेशर देखने को मिल गया हमें तब हम फाइव फोर्टी नाइन का पहला टारगेट एक्सपेक्ट करेंगे और सेकंड टारगेट ऑलमोस्ट टू सिक्सटी थ्री का, यानी कि यहाँ पर हम थोड़ा बड़ा मोमेंटम चेस करने की ट्राई कर सकते हैं। तो गाइस ये था nifty और Banknifty का एनालिसिस। अब मैं आपको बताता हूँ मैंने क्या trade लिया, उसके पीछे का क्या मेरा लॉजिक था। सबसे पहले इंजन वन पर आएंगे हम, एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ आप सबके लिए। तो रिफ्रेश होने के बाद हम चलते हैं ऑर्डर्स पे। ऑर्डर्स पे जाने के बाद हम चेक करेंगे अपनी पोजीशंस। तो इसको मैं थोड़ा सा इधर लेके चलता हूँ। तो आज का गाइस जो अपना loss था वो eighty six hundred and fifty six के आसपास था, यानी कि एट्टी सिक्स हंड्रेड का loss का क्या कारण था आप चेक कर सकते हो। मेरे सारे trade मेरे प्रॉफिटेबल ही थे। एक थोड़ा सा मैं इसको आप कह सकते हो स्कैल्पिंग टाइप में trade कर रहा था। अगर इसमें profit होता तो मैं मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लेता, बट अनफॉर्चुनेटली मेरा अगेंस्ट चला गया। अब मेरी एक्सपेक्टेशन क्या थी वो समझो आप। मैं क्या देख रहा था Banknifty में पंद्रह मिनट की आपको कैंडल दिखाता हूँ। मैं ये चीज़ देख रहा था, अगर इसके आसपास Banknifty दो तीन बार ऐसे सपोर्ट ले चुका है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ एक बारी। अगर Banknifty हमने एक बड़ी सपोर्ट खींची हुई है, अगर इसके आसपास Banknifty सपोर्ट ले रहा है तो हाई चांस थे कि Banknifty ऊपरी साइड पे जा सकता था, क्योंकि market बहुत रेंज के बीच में फंसी हुई है, ना ब्रेकआउट दे रही है ना ब्रेकडाउन दे रही है। तो मुझे ऐसा लगा कि ऊपरी साइड पे मैं trade ले सकता हूँ। स्टॉप Loss मेरा रहेगा, अगर पंद्रह मिनट के कैंडल नीचे क्लोज होगी तो मैं वहाँ से एग्जिट कर जाऊँगा। बट हुआ क्या, यहाँ कहीं मैंने पोजीशन यहाँ पर कहीं बनाई थी सपोर्ट देखने के बाद ग्रीन कैंडल के बाद, बट हुआ क्या थोड़ा सा ऊपर गया, यहाँ पर कुछ profit आया, बट मैंने अगेन मेरा टारगेट बड़ा ही रहता है तो मैंने किया क्या उसका थोड़ा सा वेट किया, बट सेलिंग वहाँ पर देखने के लिए मिल गई। और जैसे ही ब्रेकडाउन कन्फर्मेशन आ गई पंद्रह मिनट पर, तब मैंने इसको एग्जिट कर दिया था और मेरा eleven eleven thousand two hundred के आसपास का यहाँ पर लॉसेज मेरे को देखने के लिए मिल गया था। तो गाइस ये था Banknifty का जो मेरा लॉसेज हुआ। बाकी बहुत छोटे छोटे मैं स्कैल्प या छोटे छोटे trade करता रहा जिसमें थोड़े थोड़े profit आते रहे। मेन मेरा जो था इसमें loss होने के कारण मेरा एटी सिक्स हंड्रेड का loss मेरे को देखने के लिए मिल सकता है। अब चेक कर सकते हो कल के लिए मैं कोई भी पोजीशन नहीं लेकर के जा रहा, क्योंकि ओवरनाइट इस पर रखना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि अगर कहीं गैप अप या गैप डाउन बड़ा हो गया तो वो उसमें थोड़ी सी दिक्कत होगी एज ए सेलर एज, क्योंकि एकदम से प्रीमियम वहाँ पर बढ़ने के ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं। तो गाइस ये था nifty Banknifty का आपको आपके लिए छोटा सा एक एनालिसिस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो do like share comment and subscribe my channel. Thank you and have a nice day.